प्रणाम, जितने भी मेरे शुरू हता है, सब को पयर शुकर प्रणाम करता हूँ, क्योंकि आपके बिना मेरी कोई अस्तित्व नहीं ह DVD मेरे कोई जीवन में हमेजा घुसेशा करता हूँ कि आपके 요 उege में खिशा स्वामी विवेका नंधी आजी के दिन संबोधित किये थे और आजीवा दिवशे और मैं भी जिस तरह स्वामी विवेका नंधी वाओं के दिल पर राज करते हैं आज भी मैं भी कोशिस करता हूं कि अपने विवाओं के लिए अपने भाईयों के लिए अपने बहनों के लिए कुछ है साही करूं ताकि मैं जिस तरह आप लोगों ने प्यार देकर मुझे बड़ा किया है उसी तरह मैं आजीवन ऐसे ही बड़ा होते रहूं जब तक जीओं आज सब के महबबत से जीओं एक मेरी शिनेमा बनी और मैं जहां एक और बात कि मैं स्वामी बिबेका नंद की तरह जीरो से हीरो बना हो उन्होंने जीरो पे साथ दिन तक बोलते रहा गए और पूरी दुनिया देखती रही उनको मैं भी जीरो से हीरो बना और आप सब के बदोलत बना मैं किसी को नीचा गिराना नहीं साहता इंडेश्टी में आज तक एक सक कोई भी इंसान मुझे परमोट नहीं किया मेरे कभी गाने आते हैं हिंदी के हो या भजपुरी के हो कभी किसी इस्टार ने मेरे बारे में बोला नहीं कि खेसारी भीया का गाना या खेसारी बाबू का गाना या किसारी जी का गाना या किसरीया का गाना इस दिन को रिलेज होगा आप सब जरूर देखिएगा बाकि किसी कभी होता है तो सारे स्टार सारे लोग पर मुट करते हैं बड़ मुझे किसी की जरूरत ही नहीं है मुझे जरूरत जिसकी है वो मेरे साथ है वो है मेरी जनता मुझे कागज की फूलो से खुस्बू लेने की जरूरत नहीं है ये बनावटी लोग है कि मैं जब से आया हूँ किसी ने मेरा सपोर्ट नहीं गिया किसी इस्टार ने दिनेस भिया ने मुझे प्यार दिया था मनोज भिया के घर पे बेर रहा भी हूँ उनका युगदान है मेरे लिए तो कि उनके घर पे में रहा हूँ खाया हूँ तो मैं किसी को भूल नहीं सकता दिनेस भिया ने पहली फिली मेरी जब रिलिज हुई थी तो दिनेस भिया ने मुझे सपोर्ट किया था अपने पाल से पैसा देकर अलोग भिया को अभे भिया का उगदान से निशान तुजुवल के उगदान से वो मेरा सिनेमा रिलिज हुआ साजन चले सवसुराल तो उसमें भीड़ जाते हैं कि नहीं उसको चलाना है तो जाकूर आखे साया मार सके न कोई मुझे इन कागज के फूलों की जरूरत ही नहीं है ये बना मैं आज चार दी से इतना डिश्टब हूँ तीन दी से कि साइद उसका अंदाजा किसी को नहीं होगा सिर्फ इस लिए कि क्यों यार बोलते तो सब हैं मैं सुबह सुबही अपने गलतियों की समा भी मांगा सबसे उसके बावजूर भी मस्ती मजाक हसी आप गाना भी गाते हो तो मेरे जीला को बदनाम करने पे लगे हुए हो सब के सब अब कोई का देता है कि छपरा शायी लवंडा के बारे में जानते है विखारी ठाबोग जानता है मैं किसी का नाम नहीं ले रहा ह। अकलीफ हों चपरात नाम युन जेadamente जो है वो तीन जीला को दो जीला क उसके कबजे में रहता है दो जीला का प्यार उसको मिलता है सर बलिया सासाराम डिहरी रोहताज से लेकर मुझे लगता है कि यूपी लखमाउ से लेकर बनारस से लेकर और अरंगाबाद से लेकर दुनिया की हमारे भजपुरी शमाज को जो लोग प्यार करते हैं सारे जीला मेरे अपने मा हैं अपनी बाप हैं अपनी बहने हैं हमारी सप्रा में सरे पेक्षारी लाली पैदा हुआ, सप्रा सिवान गपाल गंज का एक्षारी लाली है, वहां और इनसान नहीं रहते हैं, आप लोग को पता हो ना जी है, मैं कभी फ्लेट में नहीं रहा हूँ, उसका रिजन जानते हैं क्या है, देखिए, जमीन का अद्मी है, जमीन पर बड़ा खुबसूरत रुखता हूँ मैं भी, और आज तक मैंने जमीन महीं छोड़ी, इसलिए मैं कभी फ्लेट में नहीं रहा, जमीन का इनसान हूँ, जमीन के लोगों से महबत होती है, इसलिए आज इवा दिवस है, इसलिए मैं लाइब आया से पहुचा यहाँ पर, और यह सारी पूरी इंडेस्टी के कुछ लोग ऐसे हैं कि जो कि खेसारी को लगता है कि कहां से उखाड के फेक दे, मुझे पता है, कि आपके उखड़ने से तो मेरे बाल तक नहीं उखड़ सकता, क्योंकि आपने अपने लिए तो कुछ उखाड़ कि बात कर रहा हूं, जो कि मुझे नीचा दिखाने की कोशिस करते हैं, मुझे समिधान मत सिखाइए आप, समिधान में क्या होता है, आप खुद के लिए समिधान बनाएए, हमारे लिए समारा समिधान जो है, हमारी जनता है, हमारे लोग हैं, हमारे अपने हैं, और हमारे अ वहाज बाप ही नहीं। हमारे बज्चे ही नहीं। हमारी बीवि ही नहीं। उस सिनेमा को मुझे नीचा दिखाकर उस सिनेमा को टार्गित कर किया जा रहा है...ताकि उस सिनेमा न चले। दुलहन होई जो पियामन भावे है अभे भियाज से बरज प्यार आ गई है अशकर लोगों को प्यार दिखा कर क्या आगए कुछ मिल जाने वाला है नहीं मिलेंगे कुछ क्योंकि आपके मेहनत और आपका बिचार धारा ही आपको आगे बढ़ाएगा चम्चाई करने से इनसान बड़ा नहीं होता है ऐसा होता तो ये पुरी जनता को भगवाद जिसको मानता हूँ तो मैं दस चम्चा ही पाल लेता है या किसी का चम्चा बनके अपने जीवन को चला लेता है खाना बनने के बाद ही चम्मच की काम आती है समचा का काम सरी खाना बनने के बाद का है तो दुलहन होई जो पियामन भावे जिसके डिरेक्टर रजनी समिस्रा है हमारे जबकि जिन्होंने जो भी सिनेमा उन्होंने बनाया है अच्छा बनाया है भजपुरी को पुजवल उसके डिस्टुबीटर है तो यह सारी लोग मेरे गारजियों सुरूफ हैं सिर्फ इनको इसलिए प्राबलम है कि वह बहुत अच्छी सिनेमा बन गई और वह 14 तरीको रिलिज हो रही है यानि कि परसो अब आप लोगों को यह बताना कि अच्छी सिनेमा को आप लो कि आप मुझे बर्बाद कर रहा लोगे जब मैं कुछ नहीं था न तो भी मुझे जीने की आदत थी जब हमारे पास 10 रुपे क्या उकात नहीं थी तब ही मैं बड़ा सलिंता से जीता थी किसी को मैंने कभी तकलीफ नहीं थी यह पूरी इंडिस्टी जांगती है को सकता है म हम से होई और सारे लोग मेरे बड़े भाई की तरह शाए ओ दिनेस भी आ आ हूं पोउन भी आ हूं चैज़ने भी लोग है सब लोग मेरे गार्जियों सुरूप हो इन से हमेशा इनका आदर किया हो9 मैं अपने सेनियर का हमेशा अपने बाप की तरह पूछ था है उसका एक बार पुछीए, कैसे है, उसका उद्भारन के सारी लल, यादो होता है, लिटी बेचने वाल आदमी ना इश्वर ने सकल दिया, ना इश्वर ने परस्णाल्टी दिया, ना चेहरा दिया, ना अच्छी गाइकी दिया, गाता भी अच्छा नहीं हो, भी अश्वर खे lobster variance, श आपको अच्छा लगता है नहीं लगता है मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको कितना अच्छा लगता हूं आपके अच्छे लगने से मेरे जीवन नहीं चलती है क्योंकि आप भी उस जनता को अच्छा लगते हो तभी आपको सपोर्ट करती है जनता अच्छा काम पर फोकस करेंगे तो साइद हमेशा मिधान सिखाना बन करें आप लोग हमेशा मिधान में जाने की जरूत नहीं हमारा समिधान और हमारा करम हमारा धरम, हमारी जीवन, हमारी खुशी, हमारी दूप, जो भी है हमारी जनता है, जिसके बदावलत मैं आज यहां तक पहुंचा हूँ उस चिनेमा को आप रोक नहीं सकते हैं, चलने से और यह परसो, मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ, जितने लोग मुझे मुझे मुहबत करते हैं, जो नहीं करते हैं, मैं उनके लिए भी द्वाई करता हूँ, कि शुवर उनको हमेशा उन्नती दे, सुक्सांती दे, उनके जीवन में हर वो चीज़े आए, जो मुझे गाली जेते हैं, वो भी मेरे प्यारे भाई हैं, उनको लगता होगा कि मैं गलत हूँ, तो उनको गाली देने से मैं कभी नहीं रोग सकता हूँ, उनको लगना चाहिए, कि हाँ मेरा भाई गलत है, बट मुझे ऐसा लगता है कि आज इवादिवस्त के दिने मुझे लाईवाने की जरुवत इसले पड़ी कि मैं आज कल रात अपने मा को लेके आया, बंबे मा का तवियर ठीक नहीं रहता है, तो गहां पे ठंडा भी है, तो मैं अपने ममी पापा को बहुत प्लार करता हूँ, क्योंकि दुनिया में बीबी दुबारा आ सकती है, मा बाप दुबारा पैदा किया नहीं जा सकता, हमारी बीबी मुझे छोड़के चली जाएगी, तो साइध हम अपने दूसरी साधी कर सकता हूँ, बेटा पैदा नहीं होगा, दूसरा बेटा पैदा हो सकता है, हम टाइम दे दे, अपने फैमिली को तो, बट मा को हम पैदा नहीं कर सकते, पीता को कर बिबी के बातों में आकर कभी मा को तकलीप मत दीजिये अपने पीता को कभी तकलीप मत दीजिये तो बसमे रिक्वेस्ट करने आया हो आप सबसे कि चखुदा तारी को हर जगा मेरी सिनेमा रिलिज हो रहे है और उस सेनेमा को रोकने की यह साजिस्ति की ताकि खेसारी को हम दनिया के नजर में गिरा दें और इसका सिनेमा एक खुबसूरत सिनेमा जो कि बहुत दिन बाद इतनी अच्छी एक सिनेमा बनी है जो कि एक परिवार से टच है एक ऐसे एक एक चाटी के मार नहीं है भाई इसमें एक ठापड़ उसके बावजूद भी लोगों ने इतना प्यार दिखाया है उस सिनेमा के प्रति यह आप सब का बढ़पन है कि हमारी सिनेमा फाइट से नहीं बनावटी फाइट से नहीं हमारी सिनेमा अच्छी कहानियों से चलती है क्योंकि हमारे घर में इतनी अच्छी कहानी इसलिए मैं अज अपने इवाओं के लिए आया अपने भाईयों के लिए अपने बहनों के लिए आया में लाई क्योंकि आज इवादिवस है और स्वामी विवेका नंद के ही विचारधारा पे मैं चलता हूँ मैं करम पे विश्वास करता हूँ विबाद पे नहीं किसी को नीचा दिख आप लोग हस हस के और मजाक उड़ा रहे हों क्यों कि उस्से चार सिनेमा ज्यादा मिल जाएगे आपको बना तो लोगे बेशने के लिए भी तो प्लेट फॉर्म चाहिए ना विकेगा कहाँ जिसको जनता का प्यार होता है ना उसको हर आदमी का प्यार मिलता है यहां तक रह गई अभे भिया का सवाल निसान तो जुवल का सवाल तो यह मेरे अपने हैं अपने थे अपने रहेंगे और इनके पास मैं काम के वज़े से नहीं हूँ उतनी मुहबबत और उतना सलिंता और उतना प्यार इनको देता हूँ अगर वो मुझे बेटा मानते है तो उनको मैं अपना बड़ा भाई और फादर ही मानता हूँ संसकार के मामले में मैं संसकार को सबसे उपर रखता हूँ उसके बाद ही पुरी दुनिया है और हमारा भज़पुरी संसकार नहीं संसकार की ऐसी पुतला है कि हमने अपने रिष्टों को काईम रखने के लिए पर्व तेवहार बना दिया हमारे मा के लिए अलग तेवहार है पिता के लिए अलग तेवहार है बहन के लिए अलग है बेटे के लिए अलग है तो कहीं न कहीं हमने तेवहार में कंभट कर दिया अपने रिष्टों को ताकि इसी पर्व के ओज़से इसी तेवहार के ओज़से कम से कम हम उस रिष्टे क यह बंगला तो मेरे जनता का दिया हुआ उपहार है आसिरवाद है मैं इसलिए दिखा रहा हूं कि मैं आज भी जमीन पर ही हूं किसी फ्लेट में नहीं हूं इसलिए मुझे मेरी आउकाद पता है कि मेरी आउकाद क्या है मैं कितना भी उच्छा ओड़ जाओं लकि लेंडिंग मुझे किसी एयरपोर्ट पर ही होना पड़ता है तो बस मैं आप सबसरी क्विस्ट करना चाहता हूं कि परसो मेरे एक सिनेमा रिलिज हो रहा है जिस सिनेमा को खतम करने के लिए जिस सिनेमा के उपर साजिस किया जा रहा था अगले देन ही ठीक है उगलती हुई चमा भी मांगा हमने सब कुछ किया उसके बाव्यूद लोगों ने मस्ती में ले लिये उसको चम्शाई का हद होता है आर आटिस्ट होना कलकार होना कलकार बनो नहीं चम्चा क्यों बन गए क्या हो जाएगा कोई पडूसर किसी का जीवन नहीं बनाता है आप खुद अपना जीवन बनाते हो और हम कलकार किसी पडूसर का जीवन नहीं बनाते हैं हम किसी पर दूसर का घर नहीं चलाते हैं, हम एक दूसरे के पूरक हैं, हम एक दूसरे के सहयोगी हैं, हम एक दूसरे के दिल में रहने वाले लोग हैं, चमचई से जीवन चलता है, कलकार बनो ना, सच्चे कलकार, सरस्वती के पुत्र है, पुत्र बनो आप, सरस्वती के पुत्र कभी गलत नहीं करते वो ग्यान की पुजारी है मैं किसी के बारे में सोच के भाई जी नहीं खराब कर रहा हूँ अपने समय जैराम राय जी, भाईया प्रणाम भाईया मैं किसी के बारे में सोच नहीं रहा हूँ क्योंकि ये साजिस जितनी हुई है, वो मुझे नीचा गिरानी का साजिस नहीं था, ये जो भी है, ये नीचा गिरानी की साजिस नहीं थी मेरी, मुझे कोई क्या नीचा गिराएगा, मैं आज भी बच्चा हूँ, कल भी बच्चा था, और मैं अपने जनता के गोद में बैठत हो मैं किसी के नीचा गिराने से मेरी अस्तित्व नहीं बरबाद हो सकती क्योंकि मुझे नीचा क्या गिरा होगा तो देखो ना जमीन पर ही हूँ जमीन का आदमी गिरता है क्या है और दिखा दो देखो भाई यह जमीन ही देखो यह देखो तो जो आदमी खुदी जमीन पे हो उसको अपनी चाह क्या गिरा होगे मैं सब जो जिनको बड़ा मज़ा रहा है नहीं उनके लिए ही बोल रहा हुगे तो बस खुद पे फोकस कर लो या अच्छी बाते हैं खुद पे मैंनत करो कि तो साइद मेरे आसपास खड़ा हो जाओ मेरे लकीर को मिटाने वाले सारे मिट गया और मिट भी रहें धिर पे मिट भी जाएंगे क्योंकि मैं भग्मान नहीं मैं पुजारी हूं सरभा का फूल अपने जनता के शर्णों में चड़ाता हूं अपने लोगों में चाहे वहाँ जात काउंट नहीं करता कि मैं किस जाती से बिलूं करता मैं क्या हूं मैं बिहार का बेटा हूं मैं यूपी का लाडला हूं मैं जर्कंड का एक सम्मान हूं जहां जहां भजपुरी बोली जाती हूं लोगों के दिल में गोद में बैठने व कि मेरा सिनेमा मैं अपने जन्ता से बस निवेदन करता हूँ. कि मैं जानता हूँ कि कोई आदमी मेरे सिनेमा के बारे में एक मिलट लाईब नहीं आया होगा, और नहीं कोई आएगा, बाकी लोगों का कुछ रिलिज होता है तो सारी पुरी इंडेस्टी लग जाती है कि भाईया ने ऐसा किया बबुआ ने ऐसा किया बबनी ने ऐसा किया आप लोग सपोर्ट करिए सारे लोग भीड़ जाते हैं कि उसको सपोर्ट करके उसके चीजों को चला दे लेकि कागज के फूल से खुसबू नहीं आती इनके सपोर्ट करने से आप चीज नहीं दिख सकते सपोर्ट उनका चाहिए जो आपको पैदा किया है वो हमारी जनता आपको बढ़ना होगा तो आप जनता के सपोर्ट से आगे बढ़ सकते हो किसी स्टार के सपोर्ट से नहीं और किसी कलाकार के सपोर्ट से नहीं जो खुद का अस्तिव तो पैदा नहीं कर सकता वो किसी और का क्या करेगा हम किस से मदद मांगेंगे किस से मंगो मदद मैं कि हां मेरा सपोर्ट करो मुझे जरूवत नहीं किसी आर्टिस्ट की कि मुझे सपोर्ट दे दो फेस्बुक पे आके मेरे बारे में बोल दो कि मेरा एक गाना रिलीज हो रहा है मत बोलना भाई मुझे नहीं चाहिए क्योंकि उसके बोलने के लिए मेरी जनता है मेरी जनता खुद ही इतनी एक्टिव और इतना प्यार दे लेती है अपने आप लोग बोलते हैं कि भाईया का गाना है मेरे प्यारे जितने भी मेरे भाई लविव दिखा दो इनको भी बता दो कि 14 तारी को क्या करना है आप सब को 14 को इतना हॉल में टिकट बिलेक तो करा ही दो इस करोना काल में भी मैं चाहता हूँ की न कि टिकट बिलेक करा ही दो इतना टिकट बिलेक करा दो कि इनकी क्योंकि मैं जानता हूँ ये मुझे नीचा नहीं गिराना था भाई इनके दिमाग में तो कुछ और चल रहा था कि एक अच्छा सिनेमा बन गया है उस सिनेमा को हम बर्बाद कर दे किसारी को नीचा दिखा दे किसारी को लोगों के नजर में गिरा दे तो साथ सिनेमा भी नहीं चलेगा लेकि ये भजपुरी की संबान की बात आ गई है एक अच्छा सिनेमा है देखिएगा तो कहिएगा अगर बुरा लगे ना तो आप भर मतलब मुझे जितना आप गाली दे सकते हैं जितना बोल सकते हैं बोलिएगा मैं कुछ नहीं बोलूगा लेकि एक बहुत खब्सुरत सिनेमा बन गई है और उसी को खतम करने की ये साजिस चल रही है और ये कुछ लोगों की साजिस है आप समझ सकते हैं कि कितने कितने लोग होंगे लोगों को तो पता चले गया होगा मुझे बोलने की जरुवत नहीं है आप लोग तो इतने समझदार हैं कि वोट सत्ता ही समझ में आ जाता है कि बेटा मामा कहेगा लड़का मामा कहने वाला है आज कल के लोग समझदारी है हराद्मी पढ़े लिखे लोग है राजा राजे इस्तिवारी गोल लगतनी बाबा आप लोग शम्मानित लोग है बस काम पर फोकस कर लीजिए हमारे पर फोकस करने से कुछ होने वाला नहीं है जीवन में कुछ करना है तो खुट-खुट फोकस करिए और मेरे सिनेमा को आप क्या बरबाद करो लिए बड़े सिदत से काम करता है लंदन में ठंडी में मरमर के मैंने उस सिनेमा को किया रजनी समिस्रा ने अभे भैया ने शान तुझवल ने सारे लोग शमीर अपताब ने सब ने इतनी मेहनत की यार बासूदा हमारे केमिरा में सबने सबने हमारे हिरोई जितने दोनों हिरोईनों ने जमके मेंनत की सबने मेंनत की आपना हैंडे 1010 percent सबने दिया और यह कितनी अच्छी खुबसूरत सिनेमा बनी है कि मुझे लगता है कि भजपुरी के लिए एक संजीवनी बनी है वो और उस सिनिमा को बरबाद करने के लिए आप मुझे नीचा दिखा रहे हैं ताकि कि सारी के हम नीचा दिखा देंगे तो साइद दुनिया सिनिमा को इनिशियल नहीं देगी अब मैं आज इवा दिवस पे मैं अपने इवाउं से कुछ मांगना चाहता हूं यह तकलीफ में मैं सारे बाते बोल रहा हूं मैं आता लाइप बड़े हासके आता हूं मैं आप लोग भी जानते हैं कि मेरे जीवन में मस्ती ही सब कुछ है को करता हूं मस्ती है तो मैं जाता हूं कि यह जितने लोग support करते हैं मुझे किसी आज तक आप लोगों ने देखा होगा कि कोई कलाकार मेरे लिए कभी वेडियो नहीं बनाए कुछ जो मेरे भाई जो मुझे प्यार करते हैं बैचारी मेरे बारे में बोलते हैं मैं उनका सम्मान भी करता हूँ क्योंकि मेरे प्यारे भाई है और वो लोग बोलते हैं मेरे बारे में तो अच्छा भी लगता है ऐसा नहीं कि बुरा लगता है क्योंकि वो मुझे मुझे मिला है वो मुझे जानता है जो मुझे नहीं मिला है वो मुझे क्या जानेगा और मैं अपने जनता से रूबारू मिलता हूँ उसका रिजन है एस्टडम दिमाग में नहीं परदे पे है मुहबत परदे पे नहीं वो इनके बीच में है परदे पे आप मुहबत देखते हूँ वो इस क्रिप्ट के हिसाब से होता है लेकि मैं रियल में अगर मुहबत किसे से करता हूँ तो आप सब जनता और मेरी आप मंदिर ही नहीं मेरे लिए मस्जिद भी है मेरे गुर्दवारा भी है हर वो तरित धाम है जिस धाम पे पुरी दुनिया जाती है और पुरी दुनिया मैं हूँ आपका जो मैं हर तरित पे जाने की कोसिस करता हूँ हर उस धाम को अपना बनाने की कोसिस करता हूँ मेहनत तो आज स्वामी विवेका नंत के बिचार धारा के साथ ही चलता हूँ जीरू से हीरो बनाऊ न या गरीवी मैंने देखी है मत खीचो ठांग मेरी मत बदनाम करने की कोसिस करता हूँ ठीक है और जहां तक सिनेमा दुलहन ओही जपिया मन भावे अभे भिया के बैनर की सिनेमा यसी फिलिम की है खेसारी लालियादोस में एक्टर है रजनीश मिस्रा डिरेक्टर है और निशान तुजवल हमारे भाई है जो कि उस सिनेमा को डिस्टिवीटर है और बिहार में नहीं पुरी इंडिया मेरे लिए जो रही है तो मैं पुरी जहां जहां भी बज़ पुरी समाज के लोग मुझे महभबत करते हैं कल बता दो यार प्लीज बता दो कल ऐसा कुछ कर डालो कि इनको समझ में आये कि जाको राखे साया मार सके नको और मेरे साया आप सब है और इनको बताओ जहां कि सारी आपके आप से कितना प्यार करता है और आपके दिल में क्या है ओके थेंक्यो लब यू आल दुलहन ओही जो पिया मन भावे लब यू, हैंक्स, बाइ-बाइ, सब लोग खुश रहें, नए साल की धेर सारी सुपकावना, शौधा को बताईए कि आप मुझे कितनी महभबत करते हैं, लाठी चार्ज नहीं होना चाहिए, बस बलेक टीकट होना सही है, लब यू आल, तूट परो, अपने प्यारे बेटा क लिए अपने भाई के लिए, लब यू,